हालो, सेल्स सोल्योशन वाला यूट्यूब चानल में सब को सोगत है आज हम बात करेगा S7 Edge इसका मोडल नमबर SMG935U इसका चार्जिंग प्रोब्लम का बरे में चार्जिंग का जित्रमी प्रोब्लम से इसमें सबसे स्याद आरे हो चार्जिंग कनेक्टर का वज़ा से आरे हो चार्जिंग टेंपरेचर टू हाई आरे हो चार्जिंग बिल्कुल नहीं हो रे हो चार्जिंग एसी का जिंबर करनाई पड़ेगा उसका प्रोब्लम सा रे हो इसमें दो चार्जिंग एसी आरे हो ये Charging IC Replace भी कर सकते हो, ये Gember भी कर सकते हो, ये एक तो सुरूर बदलनाई पड़ेगा, येक तो Gember कर सकते हो, ओधोर भी इसमें बैस यादा प्रोब्लम्स है, Charging सेव नहीं हो रहे हो, इसका पूरा प्रोब्लम्स, आप लोगो ये वीडियो से मिलेगा, लेकिन वीडियो स्रेशीत डाल के अराम से निकालने का, अराम से निकालेगा, उसके बाद आप लोगों को पीछे तोड़ा स्क्रूस मिलेगा, बैस सारा स्क्रूस से ये एक करके निकालने का, उसके बाद हम लोग बोर्ट कोल के बात करेगा, उससे पहले आप लोगों को एक बात बोलेगा, हमलोग इलेक्ट्रोनिस्ट्में काम करने वाला है इसलिए हमलोग एकेक चीज, रसिस्टर, कप्पासिटर, ट्रांसिस्टर, डायोड, मोस्वेट, वेगेर, इतना कमपोनेंट्स, सरूर, चेकर के इसका वाल्यू भी, कैसे इसका वाल्यू पता चल सक्तियों, इसका वार्किंग क्या है, यह मेंड चीज है, इसका एक चीज इदर यूज कैसे हो रहे हो, मतलब समझ गया है न, आप लोगो कैसे, इसका वार्किंग पता चल सक्तियों, इसका एक पोईंट में वोल्टेज आ रहे हो, इसका दूसरा पोईंट में नहीं आएगा, वोल्टेज नहीं है इसका वार्किंग क्या है यह आप लोगो मैंन में ओनाई चाहिए यह कैसे डिजिटल मल्टिमेटर में एक प्लेयरिस्ट में पड़ा हुआ उसके अंदर सारा कुछ इंफरमेशन आप लोगो मिलेगा यह सारा वीडियो देखेगा तो आप लोगो बहुत वाइदा मिल नहीं हमाहला वीडियो से यह बेद सिंबल तरीके से में उदार डीटेल में बतावाऊ खेको हमारा सर्फ यह हकोतो पड़ार तक पड़ा तो यह है इसका चार्जिंग गनेक्टर इसमें हेटफोन का इसमें हेटफोन ये headphone का socket कोलेगा उसके बाद आप लोगो्स को इदर देख सकते हो ये second वाला मोटा मिलेगा ये ये इसका positive pin इसमें आपको पूरा 7 pin मिलेगा ये side वाला ये second वाला positive वो positive में आप लोगो supply checker के देखनेगा उदर positive 5 voltage मिलनाई चाहिए सबसे last, second last वाला सबसे last वाला नहीं है उससे पहले वाला ये negative point इसका उदर भी मल्टिमेटर डालके आपलोगो चेक कर सकते है मल्टिमेटर का minus pro उदर रहेगा के इदर plus लहेगा के चेक कर रहेगा तो 5 voltage मिलनाई चाहिए अगर नहीं मिल रहे तो charging connector कराब हो सकते है वो charging connector बदलने के लिए आपलोग इदर दो स्कुरू charging connector के सामने मिलेगा ये दो स्कुरू कोल के तोड़ा ये उपर उटा सकते है उपर उटा के आपलोगो अराम से पूरा cover करने का जो heat नही जाने वाला वो sticker लगा के आम से वो charging pin में बदल सकते है इदर ही आ रहे हो इसके बाद इसका charging का connection पूरा board में आ रहे हो अगर आपलोगो charging connector कराब हे तो आपलोगो charging का strip मिलेगा अगर charging strip बदलने के लिए आप तयार नहीं तो आपलोगो इसका socket भी बदल सकते हो ये दोनों स्क्रू कोल के ये तोड़ा उपर ये strip तोड़ा उपर तोड़ा सववबर रेक्के आपलोगो अच्छा सा sticker से तोड़ा ये सिरफ charging connector दिखनेगा उसका दूसरा वाला पूरा जेगा आपलोग sticker से cover करके आपलोगो अराम से ये निकाल के दूसरा charging connector लगा सकते हो अगर charging connector में ok voltage ok ये strip में कोई मसले है तो वो कैसे चेकर सकते हो ये मैं बोलेगा उसके बाद board में आ रहे हो वो भी मैं बोलेगा पहले board का किदर आ रहे हो ये बोलेगा इसके लिए हम लोगों को ये तोड़ा कोलना ही पड़ाएगा ये display का strip, camera का strip, ये front cam, ये speaker का ये तो ओलेगा, ये पूरा strip कोलने का, उसके बाद इतार दो आटिना का जो connector है ओवी तोड़ा कोलने का उसके बाद चाहिए तो बादरी रिमूव करू, ने ये तो रेनेदू, मैं तोड़ा बादरी भी बार रिकेगा उसके बाद आप लोगोंको अराम से ये board निकाल सकते हैं, इसके नीचे ये charging का strip का करूशन, ओभी तोड़ा उतार के उपर तोड़ा लगाएगा, तो board अराम से कोल जाएगा ये देखो, ये ही हमारा board इसमें पेगले तो काम किया हुआ, कोई टंशन नहीं है, charging section इदर ही आ रहे हो ओके, ओके ना, problem में, किदर इसका charging का voltage आ रहे हो, में बोलेगा पेगले हम लोगोंको connector तक चेक करेगा, counter size strip में किदर आ रहे हो, ये पूर्या में आपको बोलने वाला है ये देखो, हम लोग का multimeter इदर 20 voltage में डालके, इदर 7 में रगा हुआ, minus drop में, negative में लगाया charging भी लगाया, charger भी लगा के रगा हुआ, उसके बाद सबसे पहले positive में voltage आ रहे हो, ये देखने का positive में 5 voltage आ रहे हो, ये हमारा 5 voltage आ रहे हो, 5.5 तक आ रहे हो, ठीके उसके बाद charging का positive voltage सीधा, इदरी strip में किदर आ रहे हो, में बोलेगा strip में ये पोईंट में आ रहे हो, ये वाला पोईंट में, इदर लगा के आपलो होँगो, देखने का, इस में किदना voltage आ रहे हो 5.4 तक आ रहे हो, मतलब हमारा strip बी ओके, इसका strip को भी charging अनक्तर को भी कोई प्रोब्लन नहीं, ये फर्स्ट वाला ये positive, ये लास्ट वाला negative इदर भी लगा के चेक करो, कभी negative भी ब्रैक आने के लिए चानसा से, ये वाला positive ये याद रहे हो, इदर positive प्रोब्लन येगो, दूसरा साइड में negative लगाएगा, तो भी 5 voltage मिलना इस जाईए, अगर मिलेगा तो strip ओके, ये charging अनक्तर भी, ओके, हमारा ये charging अनक्तर भी, strip भी अबी बोर्ड में किदर किदर इसका वोल्टेज आ रहे हो, ये में अपलोगो बताएगा, बोर्ड में सीधा आ रहे हो, इदर एक कोईल अपलोगो दिखाई दियेगा, काला कलर का एक कोईल है, इसका दोनो साइड, उपर का साइड में भी, नीचे का साइड में भी 5 voltage मिलना चाहिए, हम लोगो को चेक करके देखेगा, ये कापासिटर का उपर भी 5 voltage मिलना चाहिए, मिल रहे हो, 5.3 तक मिल रहे हो, ये कोईल में हम लोगो चेक करेगा, नीचे चेक करेगा, पहले 5.5 तक मिल रहे हो, OBTK, कोईल का उपर तोड़ा चेक करेगा, उदर भी 5.4 voltage मिल रह अब हम लोगों को चेक करने का इदर थोड़ा कंपोडनेंस पड़ा हुआ कपासिटर का ये साइड में सरफ 5 वोल्टेज मिलना ही चाहिए कपासिटर का ये की साइड में मिलेगा ओके ओबी ओके इदर एक कोईल पड़ा हुआ बड़ा वाला कोईल है इसका दोना साइड में 5 वोल्टेज मिलना ही चाहिए को भी टेक है आप लोगों को ये चेक करना है इदर थीन कपासिटर पड़ा हुआ इसका नीचे वाला साइड में पूरा 5 वोल्टेज मिलना ही चाहिए ये देखो एक एक करके चेक करो अपलोगो पता चलेगा किदर से किदर जमपर लगाने का क्या करने का आपलोगो ज пож altri मथब पता चलेगा अगर component checking माल नहीं है तो आपलोगो प्राइलिस्ट में जाल सकते हो यह देखो यह वाला चार्जिंग icその charging का मेन ic हो हुए चार्जिंग ic के साथ एक चोटावाल आइसी भी आप लोगो देख सकते हो ये चार्जिंग आइसी प्रोटेक्ट करने के लिए एक चोटासा रेगिलेटर आइसी रेका हुआ ये अमेशा कराब हो रहे हो आप लोगोंका ये आइसी कराब हो ये तो बिल्कूल चार्ज नहीं हो येगा आकर आइसा ये तो आप लोगो ये बेदल सकते हो आप लोगोंके पास ये आइसी नहीं ये तो आप लोगो पांच वोल्टेज फाइव वोल्टेज जिदर जिदर आर इसका 5 वोल्टेज इधर तक आरेए धेखने का आपलोगों को ये सोलीशन भी यूस कर सकते हुँ अब इसमें आरेए दूसरे एक प्रोब्लम है इसका चारजिंग टेम्पराचर टू है इसका प्रोब्लम charging temperature too high एतो आप लोग सबसे पहले यह charging strip एन यह पूरे आच्छा से एक बार thinner से नहीं यह तो पेट्रोल से वाश करने का उसके बाद यह charging connector कर अंधर भी तोड़ा वाश करने का उसके बाद आपलोवोंगो तोड़ा गरं करके फिर इसका ये charging का पिन्ने ना उसमें moisture वगेर ये देखने का नजी tastes आपलोवोंगो इदा तोड़ा paste लगा के वो एक बार resort करके करेगा तो आपलोवोंगो charging टेमराचर प्रोब्लम बिल्कुल टेक वोएगा आज का वीडियो इतना ही है अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करो इसमें कोई डाउट बेगे रहे है तो नीचे कमेंट करके पूछो बिगस जल्दी एक नया टोपिक लेके आप लोगों को सामने ही आएगा सब के लिए गुड़ बाई